हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी? एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। जो है कंप्लीट में डोनेशन पर सीट आपको किस प्रकार से लेनी है, आपके कितने परसेंटेज है तो आपको डोनेशन पर सीट ले लेनी चाहिए, आपको कब लेनी चाहिए, कितनी जो है जैसे कि फर्स्ट लिस्ट या फिर सेकंड लिस्ट का आपको वेट करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए। बहुत से स्टूडेंट का मेरे पास में instagram पे भी जो है कमेंट आ रहा है कि सर कंप्लीट एक वीडियो बनाओ ताकि हमें पता चले फ़ी के बारे में। जैसा कि स्टूडेंट आप सभी जानते हो कि जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट है उन सभी में जो है डोनेशन की फ़ी है वो अलग-अलग रहती है, लेकिन आपको किस प्रकार से बहुत कम पैसों के आधार पर भी जो है डोनेशन पर जो है मिल सकती है सीट, कैसे मैं आपको बताऊंगा कंप्लीट इस वीडियो में। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि यहाँ पर जो है B V S C and A H, AHDP_Diploma से संबंधित यहाँ पर आपको वेटनरी से संबंधित न्यू अपडेट मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए स्टूडेंट, अब मैं आपको पहले तो बताऊंगा कि अगर आपके ट्वेल्थ के जो है ट्वेल्थ में जो भी आपके परसेंटेज बने हुए हैं, ठीक है, चाहे आपने ट्वेल्थ जो है 2019 में की हो, चाहे 2020 में की हो, चाहे आपने आप प्रमोट हुए हो, ठीक है, आपने किसी भी ईयर में कर, लेकिन आपका एक सपना है कि सर मैं तो जो है पशुधन सहायक का ये जो कोर्स है ये करना चाहता हूँ, सर मुझे ये डिप्लोमा करना है, चाहे जो है मेरे अगर मुझे ये लिस्ट में नहीं मिलता, चाहे मेरा फर्स्ट लिस्ट में ना आए, सेकंड लिस्ट में ना आए, लेकिन मैं करना चाहता हूँ। लेकिन सर मेरे पास में डोनेशन में अगर लेना चाहता हूँ तो उसमें फ़ी क्या रहती है, क्योंकि फ़ी जो है बहुत ज़्यादा होने पर जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं होती है, सभी की है, तो जो है अच्छी नहीं होती है, तो वो जो है कैसे ले फ़ी जो है सीट कैसे ले। देखिए सबसे पहले मैं आपको कहूँगा कि अगर आपके जितने भी परसेंटेज बने हुए हैं और अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है, चाहे आपके 65 परसेंटेज है, चाहे 70 परसेंटेज है, चाहे 80 परसेंटेज है, आपके जितने भी परसेंटेज है, आपने अगर देखिए ज़्यादा परसेंटेज वाला कोई भी डोनेशन पर नहीं लेता है। जिनको जो है, जिनको जो है काउंसलिंग के टाइम जो है कॉलेज अलाउट नहीं होती, केवल वही स्टूडेंट क्या करते हैं, डोनेशन पर सीट लेते हैं। तो मैं आपको जे कि स्टूडेंट, बहुत से स्टूडेंट ये भी पूछते हैं कि सर क्या डोनेशन पर सीट लेने से कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है, क्या डिप्लोमा डोनेशन से कर सकते हैं फिर नहीं कर सकते। देखिए स्टूडेंट, अगर आप काउंसलिंग से जाते हो, ठीक है, तो काउंसलिंग से जाते हो तो स्टूडेंट जो राजुवास की वेबसाइट पर आपको जो आपने लिस्ट है जिसमें लिखा हुआ है कि इस कॉलेज की फ़ी इतनी है, तो वो तो आपको काउंसलिंग के हिसाब से केवल उतनी ही फ़ी देनी होती है। लेकिन डोनेशन का मतलब हो गया कि जो है कुछ, जैसे कि मान लो कि कोई प्राइवेट कॉलेज है तो उसके जो है मैंने आपको पहले भी बताया था, वो संस्थान खुद जो है चॉइस करता है कि कुछ स्टूडेंट को ले सकता है, अगर उनकी जो है एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, जैसे कि उनके ट्वेल्थ के अंदर बायोलॉजी होना चाहिए या फिर जो है एग्रीकल्चर होना चाहिए, ये दोनों होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि डोनेशन पर आर्ट्स वाले भी ले सकते हैं, आर्ट्स वाले नहीं ले सकते, एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन क्या होता है कम परसेंटेज, कि सर मेरे कम परसेंटेज है, मेरे 60 परसेंटेज है, लेकिन मेरे ट्वेल्थ में बायोलॉजी है या फिर एग्रीकल्चर है, तो सर मैं क्या डिप्लोमा कर सकता हूँ क्या डोनेशन से? जी हाँ, इससे कोई प्रॉब्लम होती है? जी नहीं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। एंड स्टूडेंट अब मैं आपको जो है इसकी फ़ी के बारे में बता देता हूँ कि इसकी जो फ़ीस है वह कितनी रहती है डोनेशन पे एंड आपको कितनी देनी है। देखिए स्टूडेंट, कंप्लीट चीज़ें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। AHDP_Diploma से संबंधित आपको आपका कोई भी डाउट है तो वो वीडियोस में मिल जाएगा, आप जो है वहाँ पर सर्च भी कर सकते हो एंड वीडियोस की लिस्ट में आप देख सकते हो। प्लेलिस्ट में मैंने AHDP_Diploma से संबंधित कंप्लीट वीडियो यहाँ पर बना रखे हैं। डोनेशन की फ़ीस स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जिनको चाहे वो पहले तो फर्स्ट लिस्ट का वेट करना। देखिए अगर फर्स्ट लिस्ट में उनका नंबर नहीं आता है, देखिए जब आप सभी को पता है 2020 के कट ऑफ आपने देखी होगी, ठीक है, तो जिनके 60 परसेंटेज है, ठीक है, 62 परसेंटेज है, अब देखिए इतने कम परसेंटेज पर अभी तक तो जो है कभी भी कॉलेज नहीं अलाउड हुआ है। तो ये स्टूडेंट क्या करे, अगर डोनेशन पर जो है सीट लेना चाहते हैं तो किसी कॉलेज से जो है कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि मैं फर्स्ट लिस्ट का वेट करूं तो आप कर सकते हैं, फर्स्ट लिस्ट के बाद में भी बोल सकते हैं या फिर सेकंड लिस्ट के बाद में भी आप उनको बोल सकते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, कॉलेज में कांटेक्ट करना है। कांटेक्ट करने के बाद में उनको अपनी जो है बताना है कि सर मेरे ट्वेल्थ के अंदर इतने परसेंटेज है, मेरा सब्जेक्ट ये है, मैं पशुधन सहायक का जो डिप्लोमा कोर्स है वो करना चाहता हूँ AHDP, तो सर जो है डोनेशन पे मुझे लेना है क्योंकि मेरे कम परसेंटेज है, तो सर डोनेशन की फ़ी क्या है, तो जो है वो आपको एक ही चीज़ बोलेंगे। सबसे पहले तो जो उस कॉलेज की जो काउंसलिंग की फ़ी है, ठीक है, जो काउंसलिंग की फ़ी वो लेते हैं, जैसे कि मान लो कि उस कॉलेज में जो काउंसलिंग द्वारा आएंगे उन स्टूडेंट से मान लो कि चालीस हज़ार रुपये लेते हैं, ठीक है। अब चालीस हज़ार रुपये तो आपको भी देने होंगे, तो ये, ये क्या डोनेशन हुआ क्या? ये डोनेशन नहीं है, ये तो आपको जो है उनको देने होंगे। इस प्लस के साथ में, इसके साथ में आपसे वो कितना लेते हैं वो कॉलेज पे डिपेंड करता है। बीस हज़ार एक्स्ट्रा लेते हैं, तीस लेते हैं, चालीस लेते हैं, कितना लेते हैं वो कंप्लीट कॉलेज पे डिपेंड करता है, आपकी बातचीत पे डिपेंड करता है, आपकी जो परसेंटेज है उस पे डिपेंड करता है, ठीक है। कंप्लीट जो है चीज़ें मैं तो कहता हूँ अगर आप अच्छी तरीके से बात करते हैं, अगर आपके मान लो कि आपके जो है, मैं यहाँ पर अगर आपको बता दूँ कि आपके जो है 69 परसेंटेज है और अगर मान लो कि सेकंड लिस्ट भी जो है 70 तक को लेती है, ठीक है, एक मैं अनुमान बता रहा हूँ, तो आ, उनको पता है कि यार जो बच्चा है वो एक परसेंटेज से रह गया, तो वो आपकी जो है डोनेशन की फ़ी कम भी कर देते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कंप्लीट जो है वहाँ पर कॉलेज में आप खुद बातचीत करो, अपने फादर या फिर अपने बड़े भाई किसी को साथ में लेके जाओ, अपने जो है क्वालिफिकेशन जो आपने किया है, ठीक है, टेंथ ट्वेल्थ के अंदर वो जो है डाटा आप उनके साथ उनको दिखाओ एंड उनको जो कंप्लीट चीज़ें बताओ कि सर देखिए मैं जो है मतलब मेरी फाइनेंशियल कंडीशन भी उतनी अच्छी नहीं है कि मैं ज़्यादा डोनेशन दे पाऊँ, लेकिन सर मैं जो है पशुधन सहायक का कोर्स जो है वो करना चाहता हूँ। तो ये कंप्लीट चीज़ें मैं तो बताना, मैं आपको एक चीज़ बताऊँगा कि देखिए, अगर आप विनम्र तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से, स्वभाव से, अच्छे से अगर आप बातचीत करोगे तो आपको एक डोनेशन पर जो है अच्छी सीट मिल जाएगी एंड आपको पेमेंट भी उतना नहीं देना होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप पैसे वाले हो और आप चाहते हो कि मैं तो किसी अपने पास में एकदम मेरे जो है घर के नज़दीक ही जो है सीट लेना चाहता हूँ, तो फिर आपको जो है वो डिपेंड करता है कॉलेज पे एंड जो है किसी की जो है रेटिंग जो होती है स्टूडेंट कॉलेज की वो सभी की अलग अलग होती है। तो आप ऐसा मत सोचना कि डोनेशन पर क्या सभी कॉलेजें एक दे, नहीं, सभी कॉलेजों की फ़ी है डोनेशन की वो अलग अलग रहती है।